नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। देश में जानलेवा कोरोना वायरस महामारी की रफ्तार बेकाबू होती जा रही है। साथ ही कोरोना के सबसे खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले भी तेजी से बढ़ रहे हैं और देश के मैं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटों में ही कोरोना वायरस के नब्बे हजार नौ सौ अट्ठाईस नए केस सामने आए हैं। वहीं 325 लोगों की मौत भी हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो लाख पचासी हजार चार सौ एक हो गई है। वहीं इस महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जो चार लाख बयासी हजार आठ सौ छिहत्तर हो गई है। आंकड़ों के मुताबिक कल उन्नीस हजार दो सौ छह लोग ठीक हुए हैं और जिसके बाद अभी तक तीन करोड़ तिरालीस लाख चार सौ ग्यारह हजार और नौ लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रव्यापी टीकाकरण मुहिम के तहत अभी तक कोरोना वायरस रोधी टीकों की 148 करोड़ से ज्यादा खुराक दी जा चुकी है और कल इक्यानवे लाख पच्चीस हजार निन्यानवे डोज दी गई, जिसके बाद अब तक वैक्सीन की 148 करोड़ सतासठ लाख अस्सी हजार दो सौ सत्ताईस डोज दी जा चुकी है। ब्रिटेन में कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों में तेजी देखी जा रही है। देश में आपको बता दें कि दो लाख अठारह हजार सात सौ चौबीस रिकॉर्ड सामने आए हैं और इस बीच ही सरकार ने ये नियमों का बदलाव भी किया है। और आपको बता देते हैं कि इंग्लैंड में ही अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए प्रस्थान से पूर्व जांच की अनिवार्यता खत्म कर दी गई है और सरकार ने कोविड को लेकर यात्रा नियमों की बदलाव की घोषणा करते हुए कहा कि अब यात्रियों को प्रस्थान से पहले जांच की अनिवार्यता खत्म कर दी गई है और इसके साथ ही अब यात्रियों के आगमन पर उन्हें क्वारंटीन होने की भी जरूरत नहीं है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पर्यटन उद्योग ने सरकार से यात्रा नियमों में बदलाव करने का आग्रह किया था और कहा था कि समुदाय के भीतर ओमिक्रॉन संक्रमण की अधिक दर के मद्देनजर ही इन यात्रियों के कारण कोई वास्तविक प्रभाव नहीं पड़ेगा। आधारिक आंकड़ों से पता चलता है कि ये इंग्लैंड में ही 15 से एक व्यक्ति 2021 के अंतिम हफ्ते में कोरोना वायरस से संक्रमित था। आपको ये भी बता दें कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन का कहना है कि अब ओमिक्रॉन का इतना प्रसार हो चुका है कि इन उपायों का संक्रमण के मामलों में ही बढ़ोतरी पर सीमित प्रभाव पड़ रहा है और जबकि ट्रैवल उद्योग पर लागतें बनी हुई है। प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने कहा कि संक्रमण को रोकने के लिए पिछले महीने में लगे यात्री प्रतिबंध को अब अप्रभावी कर दिया गया है और इंग्लैंड में शुक्रवार से हम प्रस्थान पूर्व जांच की अनिवार्यता को खत्म कर देंगे। इस वजह से कई यात्रियों को यात्रा करने में दिक्कतें आ रही थी। रैपिड इंजन जांच में भी संक्रमित पाए जाने के बाद से ही पीसीआर जांच से पुष्टि की जाने के बाद से ही अनिवार्यता अब समाप्त होगी। इंग्लैंड में सभी तक रैपिड इंजन जांच में भी संक्रमित पाए जाने के बाद पीसीआर जांच कराना अनिवार्य था और यूके में पिछले साल नवंबर के अंत में ओमिक्रॉन वेरिएंट के आने के कारण कोविड संक्रमण के मामलों में एक नया उछाल देखा गया है। हाल ही के दिनों में अगर बात की जाए तो यहाँ आपको बता दें कि दैनिक मामलों की संख्या दो लाख की सीमा को पार कर गई है। Uttar Pradesh में कोरोना का प्रकोप बढ़ रहा है और बीते दिनों में ही आपको बता दें कि सात हर रोज कोरोना केस लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं और ऐसे में कोरोना से बचाव के लिए यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यहां के दसवीं तक के स्कूलों को 16 जनवरी 2022 तक के लिए बंद कर दिया है। और वहीं इतना ही नहीं, कहा जा रहा है कि ग्यारहवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स को भी केवल वैक्सीन लगवाने के लिए स्कूल बुलाया जाएगा और फिजिकल क्लासेस की फिलहाल मनाही कर दी गई है। शेष अवधि में भी क्लासेस ऑनलाइन संचालित की जाएंगी। और बता दें आपको कि पहली बार जारी हुए आदेशों में यह भी कहा जा रहा है कि स्कूलों को 14 जनवरी यानी कि मकर संक्रांति के दिन तक बंद करने की बात कही गई है, लेकिन अब इसे दो दिन के लिए और बढ़ा दिया गया है। दरअसल यूपी में ही तेजी से कोरोना के मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं और इसे देखते हुए एहतियातन स्कूलों को बंद करने के निर्देश पारित हुए हैं। प्रदेश में 24 घंटे के अंदर कोरोना के 2000 से ज्यादा ऊपर नए मामले सामने आ चुके हैं और वर्तमान माहौल को देखते हुए यूपी में क्लास 10 से के बाद से स्कूलों को 16 जनवरी तक बंद करने के लिए कहा गया है। इस बाबत यूपी के मुख्यमंत्री योगी ने साफ निर्देश दिया है कि ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों को भी केवल वैक्सीनेशन के लिए ही स्कूल बुलाया जाए। यही नहीं, टीका लगवाने वाले दिन और उसके अगले दिन उन्हें छुट्टी दी जाए। यूपी में बच्चों का वैक्सीनेशन कार्यक्रम तेजी से चल रहा है और मुख्यमंत्री ने जनता से अपील की है कि सभी को सतर्क रहने और सभी नियमों का पालन करने की जरूरत है। जानकारी पूरी रखें जा, लेकिन पैनिक ना करें और जिन लोगों को टीके लगे हैं और जो सामान्य रूप से स्वरूप है और उन्हें खतरा काफी कम है, लेकिन सावधानी में कमी ना आने दें। वैक्सीन बनाने वाली कंपनी भारत बायोटेक ने बुधवार को ही स्पष्ट किया है कि कोवैक्सीन का टीका लगवाने के बाद किशोरों को पैरासीटामोल या फिर पेन किलर दवाओं से बचना चाहिए। दरअसल हैदराबाद में मौजूद कंपनी ने कहा कि हमें फीडबैक मिला है कि कुछ टीकाकरण केंद्र बच्चों के लिए कोवैक्सीन के साथ ही तीन पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम टैबलेट लेने की सिफारिश कर रहे हैं, लेकिन वैक्सीनेशन के बाद किसी भी पैरासीटामोल या फिर पेन किलर की सिफारिश नहीं की जाती है। उन्होंने फर्म के ही तीस हजार व्यक्तियों पर किए अपने नैदानिक परीक्षणों का हवाला देते हुए कहा है कि लगभग 10 या फिर 20 प्रतिशत व्यक्तियों में साइड इफेक्ट की सूचना दी। इनमें से अधिकतर हल्के होते हैं और दो बारह दो या फिर एक या फिर दो दिनों के भीतर ही हल हो जाते हैं और दवा की आवश्यकता नहीं होती है। कंपनी ने कहा कि डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही किसी तरह का पेन किलर लेना चाहिए। कंपनी ने कहा कि पैरासीटामोल की सिफारिश कुछ अन्य कोविड 19 टीकों के साथ की गई थी और कोवैक्सीन के लिए ये जरूरी नहीं है। दरअसल देश भर में 15 या फिर 18 साल के बच्चों के लिए कोविड 19 का टीकाकरण 3 जनवरी से शुरू हुआ। बच्चों को कोवैक्सीन की पहली खुराक दी जा रही है और पहले 3 दिनों के दौरान 1.6 करोड़ से ज्यादा बच्चों को टीका लगा। बता दें कि दुनिया भर में कोरोना और ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को देखते हुए भारत ने भी वैक्सीनेशन अभियान को और तेज कर दिया है और देश में कोरोना वैक्सीनेशन अभियान में तेजी लाते हुए 3 जनवरी से 15 और 18 साल तक के बच्चों को भी वैक्सीन देने की शुरुआत हुई है और ऐसे में पहले ही दिन यानी सोमवार को ही 41 लाख से ज्यादा बच्चों को कोरोना वैक्सीन दी गई और इसके साथ ही देश में अब तक एक सौ छियालीस दशमलव इकसठ करोड़ से ज्यादा टीके की खुराक दी जा चुकी है।